प्रिय छात्रों, आपको अगर विज्ञान में टॉप करना है, विज्ञान में पूरे पूरे अंक प्राप्त करना है, तो आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है। विज्ञान में आपको कोई भी हरा नहीं सकता किसी परीक्षा में, आप हमेशा टॉप करेंगे। और हिंदी के लिए हमने जो चैनल बनाया है उसको आपको सब्सक्राइब करना है। अगर आपने यह चैनल भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं, वीडियो तो देख लेते हैं। तो हमारे दोनों चैनल आपको सब्सक्राइब करना है। आपका बच्चों देखो यहाँ पर देखो, हम आपको इस तरीके से समझाते हैं कि आप ज़िंदगी भर भूल नहीं पाओगे। हम प्रश्न में ही आपको उत्तर याद करवा देते हैं। जैसे कि आपके सामने एक प्रश्न आ गया परीक्षा में कि सूक्ष्म जीवों को की सहायता से देखा जा सकता है। माना बच्चों जो सूक्ष्म जीव हैं आंखों से देख नहीं पाते हो, ऐसी कौन सी मशीन है जिसकी सहायता से आप इनको देख सकते हो, ये आपसे प्रश्न पूछा है। तो यहाँ बच्चों प्रश्न में देखो ये लिखा है सूक्ष्म, और देखा, देखना माना होता है बच्चों दर्शन करना, दर्शन करना या दर्शी, दर्शी, समझ रहा बात। तो सूक्ष्म जीवों को सूक्ष्म दर्शी की सहायता से देखा जा सकता है। यहाँ बच्चों हमने क्या किया, यहाँ सूक्ष्म जीव का हमने सूक्ष्म ले लिया और देखा को अपन बच्चों दर्शी कहते हैं, हो गया सूक्ष्मदर्शी। तो बच्चों सूक्ष्मदर्शी एक मशीन होती है जिसकी सहायता से हम छोटे-छोटे सूक्ष्म जीवों को देख सकते हैं। कभी आपको दिखाएंगे आप कहोगे तो। अब बच्चों यहाँ पर आपके सामने जो क्वेश्चन है, नीले हरे शैवाल वायु से का स्थिरीकरण करते हैं जिससे मिट्टी की उर्वरता में वृद्धि होती है। तो बच्चों जो नीले हरे शैवाल होते हैं वायु से नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। क्या करते हैं? नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं जिससे मिट्टी की उर्वरता में वृद्धि होती है। अब है एल्कोहल का उत्पादन। जो एल्कोहल है माने दारू जो है, शराब जो है, इसका उत्पादन किस सूक्ष्म जीव की सहायता, आप बताओ। जो सूक्ष्म जीव होते हैं बच्चों अच्छे भी होते हैं, जैसे दही है, आप दही खाते हैं, रायता खाते हैं, छाछ पीते हैं, उसमें छोटे-छोटे बहुत सूक्ष्म जीव होते हैं। कभी आपको दिखाएंगे आप खा नहीं पाओगे, लेकिन वो अच्छे वाले होते हैं। जो सूक्ष्म जीव हैं अच्छे वाले कम होते हैं, खराब वाले ज़्यादा होते हैं। तो जो एल्कोहल है बच्चों, दारू जो है, ये भी किसी सूक्ष्म जीव की सहायता से बनाते हैं। तो उस सूक्ष्म, उस सूक्ष्म जीव का नाम क्या है? ईस्ट। क्या है? उस सूक्ष्म जीव का नाम है बच्चों ईस्ट। क्या नाम है? ईस्ट। यहाँ आपको ध्यान रखना है। तो ये रिक्त स्थान में आपको क्या भरना है? ईस्ट भरना है बस।
अगला प्रश्न है कि जो हैजा है किसके द्वारा होता है? बच्चों जो हैजा है जीवाणु के द्वारा होता है। जीवाणु को बच्चों अपन बैक्टीरिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बैक्टीरिया। तो हैजा नामक रोग जो है बच्चों जीवाणु के द्वारा होता है। बच्चों आपको पता है बीमार हम तीन तीन लोगों से बीमार होते हैं। एक बच्चों होगा जीवाणु, एक बच्चों हो गया आपका वायरस, ठीक है, एक बच्चों हो गया प्रोटोजोआ। इनसे हम बीमार होते हैं। ये छोटे छोटे जीव हैं, ये छोटे छोटे जीव हैं। अभी कोरोना फैला था, ये वायरस था। मलेरिया प्रोटोजोआ से होता है। तीन से अपन बीमार होते हैं, एक जीवाणु हो गया, एक वायरस हो गया, एक प्रोटोजोआ हो गया। तो हैजा की पूछा है तो हैजा जीवाणु से होता है। कोरोना पूछते तो वायरस लिख देते अपन। ये है आपका सही के सामने टिक लगाना। अब जैसे आपके स्कूल में आपके टीचर का है वैसा आपको काम करना है, टिक लगाना है लिखना है वो आपके ऊपर है। प्रश्न है कि ईस्ट जो है इसका उपयोग किसके उत्पादन में होता है? बच्चों आपको पता है, कमेंट कर सकते हो तुरंत। तो ईस्ट से बच्चों एल्कोहल बनाते हैं, एल्कोहल बनाते हैं। अभी अपन ने सीखा था, पिछले जो क्वेश्चन अपन ने देखे थे उसमें था ये। कौन सा प्रतिजैविक है? प्रतिजैविक माना होता है बच्चों एंटीबायोटिक। क्या? एंटीबायोटिक, ध्यान दें। तो बच्चों जो स्ट्रेप्टोमाइसिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है बच्चों ये एंटीबायोटिक है। क्या है? एंटीबायोटिक है स्ट्रेप्टोमाइसिन। और जो एंटीबायोटिक है माना बच्चों जो प्रतिजैविक है, इसकी खोज जो बच्चों अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। प्रतिजैविक किसने बनाए थे सबसे पहले? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने प्रतिजैविक बनाए थे। सबसे पहला प्रतिजैविक कौन था? पेनिसिलिन था। ये पूछन, ये भी आपसे पूछ सकते हैं। तो समझ गए बच्चों, पेनिसिलिन क्या है? प्रतिजैविक है। स्ट्रेप्टोमाइसिन क्या है? प्रतिजैविक है। तो यहाँ हमने स्ट्रेप्टोमाइसिन पूछा है तो आपने बता दिया जल्दी से, कोई दिक्कत नहीं है। मलेरिया परजीवी का वाहक क्या है? माना बच्चों जो मलेरिया है इसको कौन फैलाता है? कौन फैलाता है, किससे होता है वो नहीं पूछा है। तो बच्चों जो मलेरिया है मादा एनाफिलिज मच्छर फैलाती है। माना बच्चों आपको, आपको एक लाख मच्छरों ने काटा और डेली काटते हैं, क्या बच्चों आपको मलेरिया हो गया? मलेरिया आपको नहीं होगा, मलेरिया आपको नहीं होगा जब तक आपको ये मादा एनाफिलिज नाम की मच्छरनी नहीं काट ले तब तक आपको मलेरिया नहीं हो सकता है। ठीक है, तो मलेरिया कौन फैलाता है याद रख लें, मादा एनाफिलिज मच्छर काट ले बच्चों तभी आपको मलेरिया हो सकता है, अन्यथा नहीं। अब बच्चों है संचरणीय रोगों का सबसे प्रमुख कारण क्या है? माना बच्चों <clears throat> किसी के घर में टीबी हो किसी को, टीबी हो, जुकाम हो, आपके घर में भी जुकाम टीबी हो सकता है। कब हो सकता है? तब बच्चों आपके घर में या उसके घर में बहुत सारी मक्खियाँ हो गई, वो मक्खी उसके घर में खाने पर बैठ जाती हैं, उसके घाव पर बैठ जाती हैं, वही मक्खी आपके घर में आ जाती है, ठीक, वो और उसके पैरों से उसके शरीर से चिपक जाते हैं छोटे छोटे सूक्ष्म जीव, पर वही खाना आप खा लेते हो तो आपके घर में भी रोग हो सकता है। तो मानो जो बच्चों फैलने वाले रोग होते हैं, जो फैलने वाले रोग होते हैं, सबसे ज़्यादा मुख्य कौन फैलाता है? घरेलू मक्खी। इसलिए तो बाज़ार में आदमी कम बीमार होते हैं क्योंकि मक्खियाँ वहाँ कम पाई जाती हैं। गांव में एकदम बीमारी क्या फैलती है? क्योंकि मक्खियाँ बहुत होती हैं गांव में, एक दूसरे घर में वो जाती आती रहती हैं। तो मक्खियों को, मक्खियों से आपको बचना चाहिए। ऐसी सफाई रखो मक्खी आपके घर में आ ही ना पाए, तो आप स्वस्थ रहेंगे। अच्छा बच्चों, आपने कभी ब्रेड खाई है? खाइए बिल्कुल, चाय से आप खाते ही हैं। अच्छा इडली खाई आपने? इडली, इडली <clears throat> ये एकदम फूली रहती है, ठीक है। ये क्यों फूली रहती है बच्चों? <clears throat> इसका आंसर आपको पता होना चाहिए, ईस्ट कोशिकाओं की वृद्धि के कारण। तो ईस्ट से बच्चों ब्रेड बनाई जाती है, ईस्ट से शराब बनाई जाती है, माना ईस्ट से अल्कोहल भी बनाया जाता है और ईस्ट से ब्रेड भी बनाई जाती है। तो दो बातें हैं, ईस्ट से क्या-क्या बनाया जाता है आपको पता है, अल्कोहल और ब्रेड, सही बात है, आपको पता है। अब ये इस क्वेश्चन का आंसर आप दे सकते हैं कि चीनी को अल्कोहल, बच्चों पता है जो गन्ना होता है, गन्ना, गन्ने की शक्कर होती है, उससे ही बच्चों अल्कोहल बनाते हैं। तो अब ये प्रक्रम क्या है हम आपको बता चुके हैं पिछले क्वेश्चन में। तो अल्कोहल बनाने का प्रक्रम प्रक्रिया क्या कहलाती है, आप कमेंट में उत्तर दे सकते हैं। तो इसका आंसर क्या है बच्चों, किण्वन है। तो बच्चों हम आपको अच्छे से समझाते हैं, तो आप वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। ये जोड़ियाँ हैं, ठीक है। तो बच्चों हमने क्या किया है, ये जोड़ियाँ हमने आपको यहाँ पर सामने लिख दी हैं, इससे आपको कन्फ्यूज़न ना रहे, याद भी आपको आ जाए। अच्छा बच्चों, जो जीवाणु है बच्चों किसके कारण फैलता है? जीवाणु हैजा के कारण फैलता है, हम बता चुके हैं आपको। राइजोबियम क्या करता है बच्चों? जो राइजोबियम है ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। राइजोबियम नामक जो जीवाणु है ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। और बच्चों किस में होता है? ये दालों में होता है। यहाँ बच्चों ध्यान देना आप, गांव में दा, दालों को दार भी कहते हैं। प्रश्न पूछते हैं कि जो दालें होती हैं उनमें क्या होता है? उनमें राइजोबियम होता है। जो दालें होती हैं उनमें क्या होता है? उनमें राइजोबियम होता है। राइजोबियम क्या काम करता है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। अब इसको ऐसे समझो आप और अच्छे तरीके से समझो, कोई नहीं समझा सकता पूरे यूट्यूब चैनल पर।
दालें होती हैं बच्चों, उनको अपन उनको अपन दराने जाते हैं। क्या करते हैं? दराने जाते हैं, उन्हें पिसाने जाते हैं। दालों को दराना बोलते हैं। <clears throat> दालों में क्या होता है? राइजोबियम होता है। राइजोबियम क्या काम करता है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। तो ये शब्द जो है दराने, तो इसी से हमने आपको सब कुछ याद करवा दिया। एक बार और देख लो, देखो दा से दालें, दालों में क्या होता है? राइजोबियम होता है। राइजोबियम क्या करता है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम करता है। ना से नाइट्रोजन स्थिरीकरण याद कर सकते हैं अपन। लैक्टोबैसिलस क्या बच्चों, जो लैक्टोबैसिलस है ये क्या काम करता है? ये दही को जमाने का काम करता है। लैक्टोबैसिलस से ही दही जमता है। ईस्ट क्या काम करता है? एल्कोहल और ब्रेड, इसके दो काम है आपने सीख लिया। प्रोटोजोआ क्या काम करता है? इससे मलेरिया होता भी अब हमने आपको बताया था। कौन फैलाता है? मादा एनाफिलिस मच्छर फैलाती है। अच्छा, विषाणु क्या काम करता है? तो विषाणु जो बच्चों है प्रतिजैविक का उत्पादन करता है। तो हमने आपको बच्चों सभी क्वेश्चन समझाने की पूरी कोशिश की है। तो आप वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।